सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि आपके Aadhar card के साथ bank account link है या नहीं, और अगर लिंक है तो कौन सा bank account link है, तो कैसे चेक करना है वो पूरी डिटेल में यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये मैं इसीलिए वीडियो बना रहा हूँ कि जब भी गवर्नमेंट कोई स्कीम देती है या फिर कोई पैसा ट्रांसफ़र करती है तो Aadhar card के साथ जो bank account link है उसी में क्रेडिट होता है। जैसे कि पीएम किसान का जो पैसा है, जो हर महीने दो हज़ार रुपये की किस्त आती है, तो वो Aadhar card के साथ जो bank account link है उसी में डायरेक्ट आते हैं। तो आपको भी पता होना चाहिए दोस्तों कि आपके Aadhar card के साथ कौन सा bank account link है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको कोई एक ब्राउज़र में गूगल को ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है माई आधार और एंटर कर देना है। तो दोस्तों जो पहली लिंक यहाँ पर शो हो रही है my Aadhaar dot U A I dot G O V dot in, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके सामने। अभी हमें इस पेज को लॉगिन कर देना है। तो यहाँ पर लॉगिन वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक कर, कर देना है। यहाँ पर हमें आधार नंबर फिलअप कर देना है, कैप्चा यहाँ पर डाल देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। दोस्तों आपके Aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, उसी मोबाइल नंबर में ओटीपी आएगा। तो ओटीपी हमारा आ चुका है, हम ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे और नीचे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों लॉगिन हम हो चुके हैं। अभी हमें कौन सा बैंक अकाउंट हमारे Aadhar card के साथ लिंक है वो देखना है। तो यहाँ पर बैंक सीडिंग स्टेटस वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखो आपका आधार नंबर ऊपर आएगा, नीचे बैंक लिखा हुआ है। तो बैंक में आपके Aadhar card के साथ कौन सा बैंक लिंक है वो यहाँ पर शो होगा। देखो यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक लिंक है और ये एक्टिव है वो भी यहाँ पर शो हो रहा है। नीचे यहाँ पर आपको ये भी शो होगा कि लास्ट अपडेट कभी हुआ था। तो यहाँ पर देखो 18 जून 2016 से जो मेरा बैंक अकाउंट है वो ये Aadhar card के साथ लिंक्ड है। तो दोस्तों इस तरह से आप पता कर सकते हो कि आपके Aadhar card के साथ कौन सा bank account link है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much for watching.